तो मैंने क्या बताया बेटा, PROTISTA KINGDOM के बारे में पहले बेटा कुछ जनरल फीचर आप जान लो। PROTISTA KINGDOM, सबसे पहला क्वेश्चन आएगा बेटा कि PROTISTA KINGDOM बनाया किसने? The first question, I think सभी बच्चे जानते हैं, फिर भी बेटा लिख देते हैं। सभी बच्चों को मालूम है, मुझे मालूम है, सभी स्मार्ट बच्चे हैं। द साइंटिस्ट वाज द बेटा हेकेल, पूरा नाम बेटा अर्नस्ट हेकेल। चलो बेटा ध्यान से। सेकंड बेटा, PROTISTA KINGDOM में किसे रखा जाएगा? PROTISTA KINGDOM में बेटा किसे रखेगा? तो हम लोग बेटा विटेकर के फाइव KINGDOM Classification को फॉलो कर रहे हैं, और विटेकर के अकॉर्डिंग बेटा PROTISTA KINGDOM में केवल और केवल हम लोग रखेंगे बेटा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को। केवल किसे रखेंगे बेटा? यूनिसेलुलर को। लेकिन उसके साथ में दूसरा क्राइटेरिया फिक्स है, यूनिसेलुलर प्लस यूकैरियोटिक। एक सेल का होना चाहिए और वो यूकैरियोट्स होना चाहिए। बोले ठीक है सर, चलो याद हो गया। यूकैरियोट्स कहने का मतलब बेटा they have the true nucleus, they have the true nucleus होना चाहिए। क्योंकि बेटा मोनेरा KINGDOM में भी हम लोग रखेंगे यूनिसेलुलर को ही, लेकिन वो बेटा प्रोकैरियोटिक होगा। तो बेटा PROTISTA और मोनेरा में एक ही डिफरेंस है। PROTISTA में बेटा हम लोग यूनिसेलुलर और प्रोकैरियोटिक रखेंगे, अरे मोनेरा में, और PROTISTA में रखेंगे बेटा यूनिसेलुलर एंड यूकैरियोटिक। ठीक है। थर्ड फीचर बेटा, ये पहला KINGDOM है जहाँ पर बेटा ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। इससे पहले KINGDOM बना था बेटा मोनेरा, उनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या था बेटा? एब्सेंट। तो फर्स्ट KINGDOM है जहाँ बेटा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखा जाएगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखा जाएगा। ठीक है। एनसीईआरटी कहेगा बेटा इसकी वेल डिफाइंड बाउंड्री नहीं है, इस PROTISTA KINGDOM की बेटा वेल डिफाइंड बाउंड्री नहीं है, नो वेल डिफाइंड बाउंड्री, यानी कि ये बेटा, अ, ऑलराउंडर है, ये बेटा ऑलराउंडर है, यानी कि ये बैटिंग भी करता है, ये बेटा बॉलिंग भी करता है, ये बेटा विकेट कीपिंग भी करेगा, ये बेटा फील्डिंग भी करेगा। इसलिए इसको नहीं कह सकते कि ये बैट्समैन है या बॉलर है या बेटा विकेट कीपर है, सब कुछ है बेटा। विराट कोहली भी यही है, विराट कोहली भी इसमें आएगा, महेंद्र सिंह धोनी भी आएगा बेटा, सब कुछ इसी में आएगा। तो नो वेल डिफाइंड बाउंड्री, क्यों बेटा? ये बड़ा important, no well defined boundary. बोले सर क्यों? उसका रीजन बेटा मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, उसका रीजन बेटा एक्सप्लेन कर रहे हैं, पिछले क्लास में भी किया था लेकिन फटाफट हम लोग रिवाइज कर रहे हैं। तो विटेकर ने बेटा जो PROTISTA KINGDOM बनाया उसमें उन्होंने बेटा क्या किया, उन्होंने PROTISTA KINGDOM में सबसे पहले रखा बेटा, एक पहला रखा उन्होंने बेटा पाँच लोगों को रखा, एक दो तीन चार और पाँच। बोले सर किसको किसको रखा, अब थोड़ा एक्सप्लेन कीजिएगा। पहला उसने रखा बेटा, पहला उसने रखा जिसका नाम है बेटा क्राइसोफाइट्स, क्राइसोफाइट्स।
पहला कौन हो गया बेटा? क्राइसोफाइट्स। ध्यान से बेटा सुनना सभी को, पहला किसे रखा? क्राइसोफाइट्स। इसका कैरेक्टर बेटा, इसका कैरेक्टर बेटा प्लांट से मैच करेगा, यानी कि बेटा इसका कैरेक्टर प्लांट के तरह होगा, ऑटोट्रॉफिक होगा, प्लांट के तरह बेटा सेल वॉल होगा, प्लांट के तरह बेटा उसमें सेल वॉल किससे बना होगा? सेलुलोज से, पिगमेंट रखेगा, प्रोड्यूसर का काम करेगा। दूसरा एनसीईआरटी बोलेगा बेटा डाइनोफ्लैजिलेट्स। दूसरा क्या बेटा? डाइनोफ्लैजिलेट्स। देखो नाम से क्लियर यार, तुम्हें कुछ भी नहीं याद है ना तो इतना तो कम से कम एग्जाम में लिख देना कि इसमें दो फ्लैजला है, डाई मतलब दो, dinoflagellates, they have the two flagella, ठीक है। ये भी बेटा, ये भी बेटा प्लांट के भांति होगा, प्रोड्यूसर होगा, प्लांट के भांति बेटा सेल वॉल रखेगा, प्लांट के भांति सेलुलोज का बना होगा, ठीक है बेटा। यानी स्टार्टिंग के जो दो आपको दिख रहे हैं वो प्लांट के भांति है। अब आ जाओ बेटा तीसरा, तीसरा बेटा मिक्सचर वाला है, वो प्लांट और एनिमल का मिक्सचर है बेटा। इसमें प्लांट के गुण भी मिलेंगे, एनिमल का भी गुण मिलेगा। इसका हम लोग कहेंगे बेटा यूग्लिनोइड्स। क्या कहेंगे बेटा? यूग्लिनोइड्स। ये दुनिया में बेटा बड़ा यूनिक है, मैंने आपको बताया ना हमेशा, ये बेटा दुनिया में यूनिक ऑर्गेनिज्म है जो बेटा सनलाइट होगा तो ऑटोट्रॉफिक और सनलाइट हटा दो तो हेट्रोट्रॉफिक में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये बेटा दुनिया का यूनिक ऑर्गेनिज्म है जो बेटा मिक्सोट्रॉफिक करता है, ऑटो भी है और चेंज करके हेट्रो में भी कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये कैसा हो जाएगा बेटा? मिक्सोट्रॉफिक। चलो अब देखो ध्यान से, एंड द फोर्थ वन बेटा ये फंजाई के कैरेक्टर वाला है जिसका नाम होगा slime moulds. Slime moulds, moulds बेटा हमेशा यूज करते हैं आप फंगस के लिए, bread mould, pink mould, mould word हमेशा याद करना बेटा फंगस के लिए यूज किया जाता है। तो ये किसके तरह भांति है बेटा? फंगस के तरह के, ठीक है। सैप्रोफिटिक होंगे, डिकम्पोजर वाले होंगे। एंड द लास्ट वन बेटा, लास्ट वन जो है वो है बेटा एनिमल्स के भांति, एनिमल्स के तरह वाला, जिसको हम लोग कहते हैं बेटा प्रोटोजोअन्स। प्रोटो का मतलब बेटा पुराना, और जोन्स मतलब बेटा एनिमल्स, यानी कि बेटा हमारे तरह होगा लेकिन बस एनिमल के तरह है बेटा, बस बेटा एक सेल का, एनिमल्स के तरह है लेकिन एक सेल का, यानी अमीबा आ जाएगा, पैरामीशियम आ जाएगा बेटा, उन लोग आ जाएंगे। चलो बेटा अब ध्यान से सुनना है सभी बच्चे को। मैंने क्या बोला बेटा, they have no well defined boundary. क्यों? देखो बेटा बाउंड्री देखो, स्टार्टिंग के दो लोग बैट्समैन है, स्टार्टिंग के दो लोग बेटा प्लांट वाले हैं, यानी ऑटोट्रॉफिक होंगे, पिगमेंट होगा, सेल वॉल होगा। तीसरा बेटा, तीसरा देखो यूग्लिनोइड्स, हम बोलेंगे हम तो मिक्सोट्रॉफिक है, सेल वॉल नहीं रखेंगे।
स्लाइम मोल्ड्स बोलेगा हम तो फंगस के तरह है, प्रोटोजोन्स बोलेगा हम तो एनिमल्स के तरह है। तो विटेकर ने तो मिक्सचर बना दिया, इसमें प्लांट के गुण वाले भी, फंगस के गुण वाले भी, और बेटा एनिमल्स के गुण वाले भी ऑर्गेनिज्म आ गए। लेकिन बेटा कॉमन एक चीज है, बेटा कॉमन एक चीज है कि सभी बेटा इंडियन बैट्स, सभी इंडियन प्लेयर है, ठीक है बेटा। विराट कोहली बैट्समैन अलग चीज है, लेकिन है तो इंडियन। महेंद्र सिंह धोनी बेटा है विकेट कीपर, लेकिन है तो इंडियन प्लेयर। तो सभी लोग बेटा क्या है, सभी के फीचर्स अलग है, ऑटोट्रॉफिक, हेट्रोट्रॉफिक, मिक्सोट्रॉफिक, लेकिन सभी के फीचर एक मैच करता है बेटा, वो है they are the unicellular eukaryotic. तो एक चीज सब में कॉमन है, ये विटेकर ने अच्छी चीज की। अब देखो बेटा ध्यान से सुनते जाना सभी बच्चा लोग, ध्यान से सुनेगा बच्चा लोग। स्टार्टिंग के बेटा, स्टार्टिंग के दो क्राइसोफाइट्स एंड डीनोफ्लैजिलेट्स किसके भांति बेटा? आंसर इज द बेटा प्लांट, यानी कि इनके अंदर बेटा क्या होगा? पिगमेंट होगा बेटा। ये क्या करेंगे बेटा? फोटोसिंथेसिस करेंगे, और बेटा इनके अंदर सेल वॉल पाया जाएगा, मैंने कई बार बोला, ठीक है बेटा। अब देखो क्राइसोफाइट्स का दूसरा कैरेक्टर, क्राइसोफाइट बेटा पाया जाएगा फ्रेश वाटर में भी और बेटा मरीन वाटर में भी। कहां पाए जाएंगे बेटा? फ्रेश वाटर में भी पाया जाएगा और ये पाए जाएंगे बेटा मरीन वाटर में, दोनों जगह पाया जाएगा बेटा, fresh water as well as the marine water. सभी बच्चों को आता है ना, मरीन मतलब सॉल्ट वाटर, ओशन वाला, और फ्रेश वाटर मतलब रिवर, लेक वाला, जो आसपास हमें दिखता है। डीनोफ्लैजिलेट्स में क्या याद रखना है बेटा, ये पाया जाएगा मोस्टली, एनसीईआरटी का वर्ड है बेटा mostly they are present in the marine condition. किस कंडीशन में बेटा? मरीन कंडीशन, खारे पानी में। तीसरा बेटा यूग्लिनोइड्स में लिखता है NCERT, they mainly present on the fresh water. वो कहां पाया जाएगा बेटा? फ्रेश वाटर। तो कॉमन क्या हुआ? स्टार्टिंग वाला बेटा दोनों में है, फ्रेश में भी मरीन में भी। सेकेंड वाला कहां है बेटा? मोस्टली मरीन। और यूग्लिनोइड्स कहां है बेटा? फ्रेश वाटर में। तो एक चीज कॉमन। अब देखो ध्यान से, अब बोलेगा सर अब मैं क्वेश्चन पूछूं, इनमें किनमें किनमें सेल वॉल होगा? अगर क्वेश्चन आ गया कि चलो भाई सभी का सेल वॉल बताना है, बहुत आसान है बेटा, बहुत आसान है। स्टार्टिंग के दो प्लांट्स के तरह है तो सेल वॉल तो होगा। तो बोले सर यूग्लिनोइड्स में आपने नहीं बताया था, यूग्लिनोइड्स में क्या होगा? ध्यान से देखो बेटा, यूग्लिनोइड्स के अंदर में ये तो बेटा लिंक है, प्लांट का गुण भी रखता है, एनिमल का भी गुण रखता है। तो प्लांट के भांति बेटा, प्लांट के भांति पिगमेंट रखेगा और इसके पिगमेंट बड़ा यूनिक है। बोले, सर, क्या यूनिक है? बताइएगा। इसके पिगमेंट बेटा, जो हायर प्लांट होते हैं ना, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म नाम सुना है ना, उनके पिगमेंट से मैच करेगा। है तो बेटा एक सेल का, एक सेल का, लेकिन इसके पिगमेंट की बनावट देखोगे बेटा 100 परसेंट मैच करेगा। किससे? हायर प्लांट्स के साथ। मैं पिगमेंट का नाम लिखूँगा थोड़ी देर में, तब मैं मैच करूँगा बेटा हायर प्लांट में यूग्लिनॉइड में सेम। सेकंड बेटा यूग्लिनॉइड्स के अंदर सेल वॉल नहीं होगा, एनिमल का फीचर। यूग्लिनॉइड में बेटा सेल वॉल नहीं होगा। तो बोलेगा सर सेल वॉल नहीं होगा तो उसके जगह पे कुछ पाया जाएगा क्या? सेलुलोज का सेल वॉल नहीं होता बेटा। इनके अंदर में बेटा सेल वॉल के जगह पे इनके अंदर बेटा एक फ्लेक्सिबल सब्सटेंस पाया जाएगा, प्रोटीन का बना है बेटा, इसे कहते हैं पेलिकल। क्या कहेंगे बेटा? पेलिकल। आगे में आएगा तो मैं याद दिलाऊँगा। इनके अंदर कुछ फ्लेक्सिबल सब्सटेंस है, सेल वॉल तो है नहीं, सेल मेम्ब्रेन के बाहर कुछ प्रोटीन के फ्लेक्सिबल सब्सटेंस है बेटा, क्या है? पेलिकल नाम का। सेकंड बेटा कैसा फीचर है? ऑटो भी है, हेट्रो भी है, ठीक है। चलो स्लाइम मोल्ड्स का फीचर बेटा ध्यान से बच्चा लोग, स्लाइम मोल्ड्स के बारे में दो लाइन बता के छोड़ रहा हूं। स्लाइम मोल्ड्स बेटा फंगस के तरह है, और याद रखना ये फंगस फॉल्स है, झूठा फंगस है। और भाई सर झूठा फंगस का मतलब समझ में नहीं आया बेटा। जब ये फेवरेबल कंडीशन में रहेगा, जब ये बेटा फेवरेबल कंडीशन में रहेगा तो ये बेटा अमीबा के तरह स्ट्रक्चर बनाएगा, एनसीईआरटी में ऐसे ही बनाया। और उनके अंदर बेटा सेल वॉल नहीं होगा, जबकि बेटा क्या आपने सीखा है कि फंगस के अंदर बेटा सेल वॉल होना चाहिए, तो इनके अंदर बेटा सेल वॉल एब्सेंट होंगे। कब बेटा? फेवरेबल कंडीशन में। लेकिन जैसे ही अनफेवरेबल कंडीशन आएगा, हार्श कंडीशन आएगा बेटा, एबनॉर्मल कंडीशन आएगा, तो ये अपने आप को बचाने के लिए क्या बनाएँगे बेटा? स्पोर बनाएँगे। और स्पोर में बेटा सेल वॉल होगा, थिक सेल वॉल, हार्ड होगा बेटा, सेल्यूलोज का बना हुआ। तो आगे में मैं एक्सप्लेन करूँगा, तो अभी कोई टेंशन नहीं लेना है। तो चलो बेटा सभी को यहाँ तक क्लियर है, सबके डिटेल में अब हम लोग जाना स्टार्ट करें। तो सबसे पहले हम लोग किसको कवर करें? सभी बच्चे यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर है? एक बार बता दो बेटा चैट्स में। काइटिन का नहीं होगा बेटा, अभी हम लोग सभी के डिटेल में जा रहे हैं, टेंशन मत लो, एक एक चीज बताऊँगा। चलो बेटा ठीक है, तो बेटा सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करें बेटा, पहला हमारा कौन है? क्राइसोफाइट्स। चलो बच्चा लोग ध्यान दो, अब क्राइसोफाइट्स याद रखो, अभी मैं पाँच क्वेश्चन इस पे पूछने वाला हूँ और कोई बच्चा गलती नहीं करेगा। क्राइसोफाइट्स, फाइट जहाँ भी आएगा बेटा याद रखना, फाइट का मतलब प्लांट, फाइट का मतलब प्लांट, ब्रायोफाइट, थैलोफाइट, फाइट का मतलब बेटा प्लांट होता है। बोले ठीक है सर। क्राइसोफाइट्स को एनसीईआरटी ने बेटा दो ग्रुप में डिवाइड किया। एक का नाम है बेटा डाई एटम्स, डाई एटम्स, और एक का नाम है बेटा डेस्मीड्स। एक का नाम है बेटा डेस्मीड्स। डेस्मीड्स को हम लोग कहते हैं बेटा गोल्डन एल्गी। क्या कहते हैं बेटा? गोल्डन एल्गी। तो क्वेश्चन आएगा बेटा, गोल्डन एल्गी किसे कहते हैं? बोले सर डेस्मीड को कहते हैं। तो क्राइसोफाइट को कितने पार्ट्स में डिवाइड करेंगे बेटा? दो। पहले का नाम बेटा डाई एटम्स और दूसरे का नाम बेटा डेस्मीड्स। डाई एटम्स बेटा रहेगा मरीन कंडीशन में। कौन से कंडीशन बोला बेटा? मरीन। और डेस्मीड्स रहेगा बेटा फ्रेश वाटर में। तो बच्चा लोग हैबिटेट याद हो गया, कहाँ रहना पसंद बताया भी था कि क्राइसोफाइट फ्रेश एंड मरीन दोनों में पाया जाएगा। तो एक ग्रुप होगा फ्रेश वाटर में और एक होगा बेटा मरीन कंडीशन में। याद हो गया बच्चा लोग? गोल्डन एल्गी पूछा जाएगा, बोले सर डेस्मीड्स को कहते हैं गोल्डन एल्गी। चलो बच्चा लोग सेकेंड चीज, इनके अंदर बेटा, अब इनके अंदर मेनली हमें बेटा डाई एटम्स को फॉलो करना है। हमारा सिलेबस किस पे है बेटा? डाई एटम्स के ऊपर में। तो डाई एटम्स के बारे में पांच चीजें जानना है। कितने चीजें बेटा? पांच। तो प्रोसेस नंबर वन बेटा, पहला चीज हर बच्चा याद करो, इसका सेल वॉल। इसका सेल वॉल बोलता है ना सोप बॉक्स लाइक, साबुन रखते हैं ना, साबुनदानी सुना है ना नाम, जिसमें साबुन रखते हो, उसी के भांति होगा बेटा। इसका सेल वॉल बेटा ऐसा होगा, देखो ध्यान से, सोप बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर। एक अपर पार्ट होगा बेटा और एक होगा बेटा लोअर पार्ट। ये बन गया, इसी के ऊपर में साबुन रख देना। तो ये होगा बेटा सोप बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर। बोले सर नाम क्या देंगे? ऊपर वाले का नाम देंगे बेटा ईपीथिका। ईपी मतलब एबव, थीका मतलब लेयर, अपर लेयर को क्या कहा बेटा? ईपीथिका। लोअर वाले को कहेंगे बेटा हाइपोथिका, हाइपोथिका। ठीक है बेटा, सोप बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर सब बच्चे को याद। अब देखो ध्यान से, ये बेटा नीला वाला जो मैं बना रहा हूं ये बेटा प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। क्या है बेटा? Plasma membrane. अब अंदर के अंदर में क्या है बेटा? ये न्यूक्लियस है और अंदर में ये बाटा साइटोप्लाज्म हो गया। तो आएगा question, soap box like structure जो एक दूसरे को फिट हो जाए, कहां है बेटा? डाई एटम्स में। कोई फ्लैजला है क्या? तो बोलेंगे नहीं सर फ्लैजला नहीं है, नो फ्लैजला, फ्लैजला बेटा नहीं है, सीलिया बेटा नहीं है, इनके अंदर बेटा मूवमेंट नहीं होगा, लोकोमोशन नहीं होगा। तो बोलेंगे सर तो क्या करेगा ये, लोकोमोशन नहीं करेगा? याद रखो बेटा, इनके बॉडी के अंदर, इनके सेल के अंदर बेटा लिपिड का डिपोजिशन है। किस चीज़ का बेटा? लिपिड। फैट्स का डिपोजिशन है बेटा, और फैट्स या लिपिड बेटा हल्का होता है। ना, इसकी डेंसिटी कम होती है। तो ये पानी पे बेटा आसानी से फ्लोट करेगा, पानी में बेटा तैरेगा। तो बोलेंगे, सर, फ्लैजिला तो है नहीं, तैरेगा कैसे? तो बेटा पैसिवली फ्लोट, कहने का मतलब बेटा पानी में ये है ऊपर में, हवा जिधर चलेगा उधर मूवमेंट करेगा। इसलिए बेटा ये खुद से एक्टिवली नहीं चलेगा बेटा, फ्लैजिला तो है नहीं, सिलिया तो है नहीं, मूवमेंट तो अपने से नहीं करेगा। तो क्या एनसीईआरटी देगा बेटा? पैसिवली फ्लोट। पानी के सरफेस पे बेटा पानी जिधर भी मूव करेगा उधर इसका मूवमेंट होगा, passively float on the surface of water, पानी के सरफेस पे फ्लोट करेगा। बोले सर ये करता क्या है, क्यों फ्लोट करता है सर? बोला बेटा बॉडी के अंदर में स्टोर्ड पार्ट क्या है? लिपिड, और लिपिड बेटा हल्का होता है। बोले सर कैसे? बेटा बटर लो, पानी में डाल दो, ऊपर रह जाएगा, बटर बेटा ऊपर रह जाएगा। बोले ठीक है सर। सेकेंड चीज मूवमेंट बेटा, बोलेंगे सर कोई मूवमेंट नहीं क्योंकि कोई फ्लैजिला नहीं। सेल वॉल बेटा soap box like, epitheca and hypotheca. बोले ठीक है सर। और ये बेटा चीफ प्रोड्यूसर है ओशन के। चीफ प्रोड्यूसर कहने का मतलब बेटा आपने इकोलॉजी पढ़ा ना, इकोसिस्टम, तो उसमें क्या होता था? कोई खाना बनाएगा प्रोड्यूसर, उसे कोई खाएगा बेटा प्राइमरी कंज्यूमर यानी हर्बीवोर्स वाले, फिर उसे कोई खाएगा बेटा सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर बेटा टॉप कंज्यूमर, पढ़ा था ना। तो ओशन में बेटा, ओशन में लाखों करोड़ों एनिमल्स हैं, एक्वेटिक एनिमल्स हैं, उनको भी तो भूख लगती होगी, वो खाना कहाँ से खाएँगे? वहाँ तो कोई प्लांट्स तो है नहीं कि प्लांट्स को जाके खा लिया, हर्बीवोर्स लोग तो है नहीं बेटा। तो बोलेंगे इन लोग क्या खाते हैं सर? तो बेटा वहाँ रहता है सरफेस पे, ओशन के सरफेस पे होता है बेटा कौन? डाई एटम्स। हाँ, ये डाई एटम्स बेटा ग्रीन कलर के फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं और बेटा फ़ूड बना रहे हैं, इसी को खाएगा बेटा प्राइमरी कंज्यूमर यानी कि अमीबा पैरामीशियम लोग बेटा। और इस अमीबा पैरामीशियम को कौन खाएगा बेटा? स्मॉल फिश। और स्मॉल फिश को कौन खाएगा बेटा? लार्ज फिश। और इसी फिश को खाने करके ज़िंदा रहेंगे कौन बेटा? अंदर के एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म। तो ओशन में सबसे ज़्यादा जो खाना बनाता है, जो बेटा फोटोसिंथेसिस करके फ़ूड बनाता है, प्राइमरी प्रोड्यूसर है बेटा, वो कौन है? डाई एटम्स। तो क्या लिखेंगे बेटा? चीफ प्रोड्यूसर। ये नीट का क्वेश्चन आया था बेटा, chief producer on the ocean. Ocean में सबसे ज़्यादा फ़ूड बनाने की ज़िम्मेदारी किसके पास है?
वो है बेटा डाइएटम्स के पास। इसे कौन खाएगा? इसे खाएगा बेटा जू प्लैंकटॉन। ये तो फाइटोप्लैंक्टन है। ये बेटा प्लैंकटॉन कौन सा है? जो चलता नहीं है, सरफेस पे, पानी के सरफेस पे तैर रहा है, फाइटोप्लैंक्टन है। इसे कौन खाएगा? जू प्लैंकटन। जू मतलब एनिमल्स, यानी अमीबा, पैरामीशियम खाएगा। उसे कौन खाएगा? छोटी मछली। उसे कौन खाएगी? बड़ी मछली। तो मेरे में से सभी बच्चा लोग, यहाँ तक सभी बच्चे को क्लियर है? चीफ प्रोड्यूसर समझ में आ गया? खुद से नहीं चल सकता बेटा, ये पानी के सरफेस पे रहेगा, हवा जिधर चलेगी उधर ही मूवमेंट करेगा, पैसिवली फ्लोट। क्लियर है? इस क्यों फ्लोट करता है बेटा पानी पे? क्योंकि इसमें लिपिड का डिपोजिशन है, लिपिड हल्का होता है, पानी पे तैरेगा। ठीक है, सेल वॉल कैसा है बेटा? आंसर इज बेटा वो है सोप बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर। अब देखो ध्यान से बच्चा लोग, थोड़ा कंसंट्रेट हो जाओ, कंसंट्रेट। ये हमेशा क्वेश्चन आया है और कोई बच्चा कंफ्यूज नहीं करेगा। अब बेटा सेल वॉल के अंदर आते हैं, तो ये बेटा जो सेल वॉल है ना, ये हरा वाला बेटा सेल वॉल किससे बना है? तो बोलेंगे सर सेलुलोज। आपने ही तो बोला था कि सेल वॉल प्लांट के बाद ही सेलुलोज से बना होगा, मैंने बना दिया बेटा। ग्रीन कलर का क्या है? ये सेलुलोज है, ये बेटा सेलुलोज है। लेकिन बेटा ध्यान से देखो, लेकिन बाद में, बाद में बेटा इनके अंदर सिलिका नाम के केमिकल का, सिलिका बेटा जो बालू में होता है, सैंड में होता है, हार्ड बनाता है, बाद में सेलुलोज के अंदर बेटा सिलिका का डिपोजिशन होना स्टार्ट हो जाएगा। इसका डिपोजिशन होगा बेटा सिलिका का, और बेटा सेल वॉल बहुत हार्ड हो जाएगा। सेल वॉल क्या हो जाएगा बेटा? हार्ड। तो क्वेश्चन आता है कि सेल वॉल क्यों हार्ड होता है? तो बोलेंगे कि उनके सेलुलोज है ना, सेलुलोज में धीरे धीरे किसका डिपोजिशन हो जाएगा बेटा? सिलिका का। अब सेल वॉल टूटेगा नहीं, सेल वॉल नहीं टूट सकता, बहुत हार्ड हो गया। बोले सर इससे फायदा क्या होगा? बोले आज ना कल डायटम्स तो मरेगा, डायटम्स तो मरेगा, एक सेल का तो ऑर्गेनिज्म है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, मरना तो ही है। तो मरने के बाद बेटा इसके अंदर के सारे पार्ट डिग्रेड हो जाएंगे, साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस बेटा अंदर के सारे पार्ट डिग्रेड, लेकिन सेल वॉल बेटा रह जाएगा। सेल वॉल टूट नहीं सकता, डिकम्पोज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसमें सिलिका है। तो धीरे धीरे बेटा जो सेल वॉल के पार्ट है वो समुद्र से बेटा नीचे की तरफ शिफ्ट होंगे। सिलिका के चलते हार्डनेस आ गया और डेंसिटी भी बढ़ गई, सिलिका डेंस चीज है। तो धीरे धीरे बेटा लाखों साल तक, एनसीईआरटी लिखा मिलियंस ऑफ ईयर, लाखों साल तक बेटा इनके सेल वॉल नीचे बॉटम पे बेटा ओशन के बॉटम पे जमा होने लगेंगे। और लाखों साल तक जमा होते होते ये बेटा रॉक लाइक, ये बेटा पत्थर नुमा स्ट्रक्चर बनाएंगे, जिस स्ट्रक्चर को कहेंगे बेटा डाई एटोमेशियस अर्थ। क्या कहेंगे बेटा? डाई एटोमेशियस अर्थ, या इसी को कहेंगे बेटा डाई एटोमाइट, डाई एटोमेशियस अर्थ या डाई एटोमाइट। अब बोलेंगे सर एम्स भी क्वेश्चन आया कि डाई एटोमेशियस अर्थ इनडिस्ट्रक्टेबल है, तुम तोड़ नहीं सकते। यस, डाई एटम्स का सेल वॉल को तुम तोड़ नहीं सकते, वो हार्ड होता है। कितना आसान सा क्वेश्चन है, एम्स का क्वेश्चन है कि why diatomaceous earth are indestructible, why cell wall of diatoms are indestructible, वो हार्ड क्यों है, वो डेंस क्यों है? आंसर बेटा एकदम सिंपल है। मैंने किसका डिपोजिशन बताया था आपको? बोलेंगे सर सिलिका का बताया था। बस बेटा यही करना है। नीट में कई बार क्वेश्चन पूछा, किसका डिपोजिशन है सेलुलोज के साथ? सिलिका। डायटोमेशियस अर्थ क्या है बेटा? वापस से सुनो, मरने के बाद बेटा ये तो ऊपर तैर रहा है, मरेगा, मरने के बाद बॉडी डिकम्पोज, लेकिन बेटा उसके सेल वॉल तो हार्ड है, वो डिग्रेड नहीं होते, वो धीरे धीरे ओशन के बॉटम पे जमा होने लगेंगे और लाखों सालों तक, लाखों सालों तक ये धीरे धीरे बेटा क्या हो जाएगा, एक्यूमुलेट होगा इसके सेल वॉल, और धीरे धीरे एक पत्थर नुमा स्ट्रक्चर बनाएँगे जिसे क्या कहेंगे, डाई एटोमेशियस अर्थ, या इसी का नाम बेटा डाई एटोमाइट। चलो बच्चा लोग मुझे बताओ किस किस बच्चे को समझ में आ गया, किस किस बच्चे को यहाँ तक की कहानी समझ में आ गई? फटाफट बच्चा लोग, किस किस बच्चे को समझ में आ गया? ठीक है, तो इसमें क्या क्या याद करना था? ठीक है, सभी को लगभग समझ में आ गया, कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है जिसे समझ में नहीं आया। तो बच्चा याद करना था इसका सेल वॉल कैसा बना हुआ है, क्या आंसर करके आओगे? चलो मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, चलो बेटा करो। Cell wall of diatoms is made up of, कैसा बेटा, किस तरह से बना होगा? तो बोलेंगे सर सेलुलोज होगा और उसमें धीरे धीरे डिपोजिशन होगा किसका बेटा, सिलिका। आंसर बेटा cellulose plus silica, cellulose plus silica, deposition of silica हो जाएगा। ठीक है सभी बच्चे लोग क्लियर? चलो बेटा ध्यान से अब बताओ बेटा, डाई एटम्स, डाई एटम्स मोटाइल होगा या non motile? Diatoms motile होगा या नॉन मोटाइल? नॉन मोटाइल, क्योंकि कोई फ्लैजेला नहीं। चलो ठीक है, क्राइसोफाइट्स को हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड किया? क्राइसोफाइट्स को हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड किया? दो पार्ट्स बेटा, एक का नाम डाइएटम्स और दूसरे का नाम है बेटा डेस्मीड्स। डेस्मीड्स, इसी को कहेंगे बेटा गोल्डन एल्गी। चलो ठीक है, अब देखो एनसीईआरटी का बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ। धीरे धीरे मैंने क्या बोला बेटा? धीरे धीरे ये पत्थर नुमा स्ट्रक्चर बनाने लगेंगे, ये पत्थर नुमा स्ट्रक्चर बन गया बेटा। इसी को मैंने कहा डाई एटोमेसियस अर्थ। इसी को क्या कहा बेटा? डाई एटोमेसियस अर्थ। या एक और नाम क्या दिया बेटा? डाई एटोमाइट डाई एटोमाइट बोलेंगे, सर, इसको हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं? इसका कोई कॉमर्शियल यूज़ है क्या? है बेटा, इसीलिए पढ़ रहे हैं। ये जो पत्थर नुमा स्ट्रक्चर है बेटा, ये क्या होता है? पोरस होता है छोटे छोटे पोर्स होते हैं। इसलिए बेटा इसको यूज़ करते हैं हम लोग। इसको यूज़ करते हैं बेटा कॉमर्शियल पर्पज से फिल्ट्रेशन के लिए। कहाँ यूज़ करते हैं बेटा? फिल्ट्रेशन। जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट होता है ना, ऑयल प्रोडक्ट होते हैं बेटा, उनके फिल्ट्रेशन में। या बेटा जो सिरप आप लेते हो, उनके अंदर में बेटा जो भी है फिल्ट्रेट करने के लिए, फिल्ट्रेशन से गुजरता है तो उस फिल्ट्रेशन में आप इसका यूज़ करोगे। तो ये चीज़ क्लियर हो गया बेटा सभी को, फिल्ट्रेशन में यूज़ करेंगे पहला काम। बोले हाँ सर। दूसरा बेटा, ये बेटा यूज़ किया जाता है साउंड प्रूफ रूम बनाने में। साउंड को बेटा एब्जॉर्ब कराना है। जैसे आपने देखा नहीं है मूवी थिएटर बेटा, वहाँ पर साउंड रिफ्लेक्ट नहीं होना चाहिए। अब बोले, एक्टर बोलेगा, वापस से रिफ्लेक्ट करके आएगा, तो बेटा जो बोलेंगे साउंड को एब्जॉर्ब होना चाहिए। तो ये साउंड एब्जॉर्बर का सबसे अच्छा काम करता है। इसका मेन काम एक और क्या होगा बेटा, साउंड एब्जॉर्बर, साउंड को एब्जॉर्ब करने में इसको यूज़ करते हैं। और ये बहुत ही हार्ड है बेटा, ये बहुत ही हार्ड है, इसलिए बेटा इसको हम लोग यूज़ करते हैं पॉलिशिंग में। इसको बेटा यूज़ करते हैं पॉलिशिंग ऑफ़ the, जैसे मार्बल्स वगैरह होता है या पत्थर वाला स्ट्रक्चर होता है बेटा, तो उसके पॉलिशिंग में हम लोग इस पार्ट को यूज़ करते हैं। क्लियर है? और चौथा बेटा, जो आप गीजर वगैरह यूज़ करते हैं ना, थर्मल वाला पानी को गर्म करने वाला, तो वहाँ पर बेटा हमको यूज़ करते हैं इसी को, डाइएटोमेशियस अर्थ वाले पार्ट को, क्योंकि ये बैड कंडक्टर ऑफ़ हीट है ना, तो यहाँ पास हम लोग यूज़ करेंगे बेटा। लेकिन एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग तुम तीन याद रखो। एक हो गया बेटा फिल्ट्रेशन ऑयल एंड सिरप को, एक हो गया बेटा साउंड एब्जॉर्बर का काम करेगा, और तीसरा मैंने क्या बताया बेटा, तीसरा हमने बोला बेटा पॉलिशिंग में, ठीक है। चौथा बोल सकते हो बॉयलर में बेटा, जहाँ पर पानी को हीट किया जाता है, वहाँ पर यूज़ करते हैं because they are the bad conductor of the heat, ठीक है। तो मेरे में से सभी बच्चा लोग क्राइसोफाइट सभी बच्चे को क्लियर हो गया होगा। और बेटा हमेशा इस डाई एटोमेशियस अर्थ के आपके फ़ंक्शन पूछे जाते हैं एग्ज़ाम में, इसके कॉमर्शियल पर्पस पूछा जाता है, तो कोई बच्चा कंफ्यूज नहीं होगा। और नेक्स्ट चीज बेटा, प्लांट के बात ही है, ये प्लांट के बात ही है बेटा, तो प्लांट के बात ही है तो इसके अंदर में क्या होगा बेटा, क्लोरोप्लास्ट।
और बेटा प्लांट के बात ही है तो इसके अंदर में क्या होगा बेटा? पिगमेंट पिगमेंट होगा बेटा। तुम पूछेगा, सर, कौन सा पिगमेंट होगा? थोड़ा सा बता सकते हैं क्या? तो मैं ज़्यादा नहीं बता रहा हूँ बेटा, थोड़ा सा बता रहा हूँ। इस पिगमेंट के अंदर में होगा बेटा एक चीज़ जिसका नाम होगा बेटा क्लोरोफिल ए। एक होगा बेटा क्लोरोफिल की एक और वैरायटी होती है, इसके नाम देते बेटा क्लोरोफिल सी। और एक होता है बेटा कैरोटीन, ये तो तुम्हें मालूम है। और एक होता है बेटा जैंथोफिल, एक क्या होता है बेटा? जैंथोफिल, ठीक। और मैंने बोला था ना ये प्लांट के भांति होगा, तो प्लांट के भांति है तो ये पिगमेंट रखेगा। ध्यान से सुनना सभी बच्चा लोग, वापस से मैं बता रहा हूँ, इनके अंदर जो बेटा पिगमेंट है वो क्लोरोफिल ए है, उसके बाद बेटा क्या है? क्लोरोफिल सी। अगर बेटा हायर प्लांट, जो आपको बड़े प्लांट दिखते हैं ना, पूछा जाएगा उनके अंदर कौन से पिगमेंट होते हैं सर, उनका थोड़ा सा बताइएगा, तो बेटा सब कुछ सेम होगा, बस बेटा क्लोरोफिल सी नहीं होगा। हायर प्लांट के अंदर बेटा क्लोरोफिल ए होगा और बेटा उनके अंदर होगा क्लोरोफिल बी। याद रहेगा बच्चा, क्या होगा बेटा? क्लोरोफिल बी। बाकी कैरोटीन और जेंथोफिल सेम रहेंगे, तो कोई बच्चा कंफ्यूज नहीं होगा। क्या डिफरेंस है बेटा? सर यहाँ पर सी होता है और जबकि हायर प्लांट में क्या होता है बेटा? क्लोरोफिल बी। याद हो गया बच्चा लोग सभी कोई? तो मेरे में से सभी बच्चे को क्लियर है, पिगमेंट रखेगा और पिगमेंट रखेगा तो ये क्या करेगा बेटा? फोटोसिंथेसिस। पिगमेंट का बेटा नाम याद रखना है, सेल वॉल याद रखना है बेटा, बनावट कैसी? सोप बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर। दो स्ट्रक्चर बेटा, एक होगा इपीथिका और एक होगा बेटा हाइपोथिका। बोले सर याद, क्या चीज स्टोरेज है बेटा? लिपिड, हल्का बना देगा, ऊपर आ गया। फ्लैजेला नहीं है, अपने से फ्लोट नहीं करेगा, हवा जिधर चलेगी उधर फ्लोट करेगा। और बेटा ओशन में ये फैले पड़े, ओशन को बेटा पूरा अपर पार्ट में यही है, तो ये बेटा मेनली फोटोसिंथेसिस का काम करेगा, तो chief producer on the ocean हो गया। ठीक है बेटा, इनके सेल वॉल में सिलिका का डिपोजिशन, तो जब मर जाएँगे तो सिलिका टूटेगा नहीं, सेल वॉल टूटेगा नहीं, नीचे डिपोजिशन एक हार्ड रॉक लाइक स्ट्रक्चर बनाएगा, डाई एटोमेशियस अर्थ। तो मेरे में से सभी बच्चे लोग क्राइसोफाइट सभी बच्चों को क्लियर है? हाँ बेटा मनीष, किसलगर इसी को कहते हैं बेटा, इसी को कहते हैं। एनसीईआरटी ने नहीं यूज किया तो मैंने नहीं बताया। ठीक है, I think सभी बच्चे लोग बता दो एक बार। अब हम लोग डीनोफ्लैजलेट्स में मूव करें।
फिल्ट्रेशन में ये बेटा पोरस होते हैं, इसमें छोटे छोटे पोर्स होते हैं। तो जब आप कोई भी चीज़ को क्रॉस करोगे तो बड़े पार्ट्स आसानी से अलग हो जाएँगे और जो लिक्विड वाला पार्ट है बेटा वो अलग हो जाएगा। क्लोरोफिल ए क्लोरोफिल की कई सारे वैरायटी होती है बेटा, टाइप्स होता है। जैसे कि क्लोरोफिल ए होता है, बी होते हैं, सी होता है, डी होता है, ई होता है। तो इनके साथ बेटा ए है, ए तो मस्ट है बेटा, ए तो सब जगह रहेगा दुनिया में, जितने भी प्लांट, जो भी एल्गी, जो भी Protista, उनके अंदर ए तो मस्ट है बेटा। ए के साथ क्या रहेगा ये इंपॉर्टेंट है। तो ए के साथ क्या है बेटा, यहाँ पर सी है, हाँ फॉर द ऑक्सीजन। चलो ठीक है बेटा, क्लोरोफिल भी अंकुर समझ में आ गया आपको बेटा। चलो अब देखो ध्यान से, अब आ गया बेटा हमारा सेकेंड टॉपिक, क्या नाम बेटा, डाइनोफ्लैजिलेट्स। डाइनोफ्लैजिलेट्स। चलो देखो ध्यान से, पहले ही चीज में थोड़ा डरा देता हूं तुम्हें। इसे कहते बेटा भूत है, घोस्ट, तुमने सही सुना, इसे कहते बेटा सी घोस्ट। ले सर ये क्या बोल दिया आपने, घोस्ट, रात में डरा रहे हो आप। तो बेटा ये भूत है, समुद्र के अंदर भूत माना जाता है इसको। बोले सर कैसे, ऐसा क्या है डिनोफ्लैजिलेट्स में? ध्यान से सुनो बेटा, तुमने जुगनू देखा है? जुगनू रात में बेटा चमकता है, ब्लिंक करता है, लाइट वाइट देता है। बोले हाँ सर देखा है। उसी तरह से बेटा, उसी तरह से डीनोफ्लैजिलेट्स के अंदर बेटा एक एक ऑर्गेनिज्म है, जिस ऑर्गेनिज्म का नाम है बेटा नॉक्टिलुका। क्या नाम बेटा? नॉक्टिलुका। इनके अंदर बेटा कुछ केमिकल है, इस केमिकल के चलते, वापस से रिपीट कर रहा हूं बेटा, डीनोफ्लैजिलेट तो ग्रुप है, उसके अंदर हजारों तरह के ऑर्गेनिज्म होंगे। तो एक ऑर्गेनिज्म है बेटा जिसका नाम है नॉक्टिलुका, उसके अंदर बेटा ऐसा केमिकल है जो बेटा रात में ब्लिंक करता है, लाइट इमिट करता है, जलता है बेटा। और ये बेटा समुद्र के अंदर पूरा फैले हुए। तो पुराने जमाने में जब नाव से, बोट से कोई जाता था, चलो भाई यहाँ से वहाँ पहुँचना है, इस आइलैंड से उस आइलैंड, तो जैसे ही ये रात में निकलते थे ना, तो रात में इन्हें लगता था थोड़ा सा आगे बढ़े तो रात में लगता कि सामने से कोई भूत आ रहा है, पूरा लाइट इमिट कर रहा है। अचानक से सोचो समुद्र में तुम चल रहे हो, वो अचानक से चारों तरफ़ से लाइट निकलने स्टार्ट हो जाए, तो तुम दूर से देखोगे बोले भूत है भाग जाओ, वापस हो जाते। फिर ये दिन में जाते थे तो दिन में भूत नहीं दिखता था, रात में जाते तो भूत दिखता। बोले सर कैसे? बेटा भूत नहीं था वहाँ बेटा, नॉक्टिलुका था, पूरे एक सेल का तो होता ही है, और पूरे समुद्र में वहाँ पर आसपास फैला हुआ था।
ठीक है? और जैसे ही लोग जाते तो ये बेटा क्या करता था रात में? लाइट इमिट करता था। इसमें लाइट इमिट करने वाले केमिकल थे बेटा। इसी को कहते हैं बायोलुमिनेसेंस। ऐसे केमिकल जो लाइट इमिट करता है बेटा, लिविंग ऑर्गन्स लाइट इमिट करे, जुगनू, उसे क्या कहेंगे? बायोलुमिनेसेंस। तो नॉक्टिलुका को क्या कहा बेटा? सी घोस्ट। इसे कहते हैं बेटा नाइट लैंप। क्या कहते हैं बेटा? नाइट लैंप। रात में बेटा समुद्र में ये लैंप का काम करेगा, ठीक है? इसे मैं, इसे क्या कहा बेटा? इस कैरेक्टर को कहेंगे बेटा बायो लुमिनिसेंस, ठीक है बेटा, जो रात में बेटा लाइट इमिट करता है। आपको बताऊँगा मैं, एनिमल किंगडम में कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो रात में बेटा लाइट इमिट करते हैं, और जुगनू तो मैं आता है। बोले ठीक है सर, एक चीज तो समझ में आ गया कि नॉक्टिलुका वाला क्वेश्चन तो अब कभी गलत नहीं होगा, ये रात में भूत का काम करते हैं। बोले ठीक है। अब देखो डाइनोफ्लैजिलेट्स का नाम क्यों पड़ा बेटा? डाइनो मतलब दो, दो फ्लैजिला होंगे। तो मैं बेटा थोड़ा सा एक रफ फिगर बनाने की कोशिश कर रहा हूँ डाइनोफ्लैजिलेट्स का। ध्यान से देखो बेटा, ध्यान से देखेगा सभी बच्चा लोग। अब बोलेंगे देखो इसके क्या होता है बेटा, इसमें खांचे के फॉर्म में इस तरह से बेटा, इनका जो बाहर का सेल वॉल होता है ना, इस तरह से खांचे के फॉर्म में होता है। देखो बेटा व्हाइट वाला इस तरह से प्लेट के फॉर्म में होगा बेटा, जो सेल वॉल है ना सेलुलोज का बना हुआ प्लेट के फॉर्म में, प्लेट के फॉर्म में इस तरह का है। तो ये लगेगा ना कि बाहर से बेटा कवच पहने हुआ है, पूरा व्हाइट कलर का बेटा सेलुलोज का खांचा खांचा बना हुआ है, पूरा लगता है बेटा प्लेट पहने हुआ है। इसलिए इसे कहते हैं बेटा, जैसे पुराने जमाने में लड़ाई वड़ाई होती थी जब बेटा तलवार से लड़ते थे, तो उस टाइम की आर्मी वगैरह क्या होता है, सेनापति लोग तो पूरा लोहे का पहन लेता था कि अगर तलवार लगाए भी तो मुझे कुछ नहीं होगा भाई, मैं तो, तो पहने हुए हैं पूरा। मूवी में नहीं देखा अकबर, जोधा अकबर कहाँ कहाँ मूवी में जो दिखाते हैं बेटा, उसी के तरह इसे भी बोला कि तुम भी तो ऐसे आर्मी की तरह पहने हुए हो, इसलिए इसे कहते हैं बेटा आर्मी लाइक एल्गी। क्या कहेंगे बेटा? आर्मी लाइक एल्गी, या इसका नाम होगा बेटा armoured, armoured algae, army like algae. क्यों बेटा? क्योंकि इसके सेल वॉल में इस तरह के सेलुलोजिक प्लेट होंगे, सेलुलोजिक प्लेट। आया बेटा सभी को समझ में? क्योंकि उसके सेल वॉल में बेटा खांचे के फॉर्म में, सेलुलोज खांचे के फॉर्म में होगा। किस लिए? फॉर the protection. बोले ठीक है सर। अब बताओ बेटा इसके अंदर कितने फ्लैजिला? अभी बताया था आपको, they have the two flagella. एक बेटा लॉन्गिट्यूडनल और एक बेटा ट्रांसवर्स। लॉन्गिट्यूडनल, दूसरा बेटा ट्रांसवर्स। इसलिए इसका नाम क्या पड़ा बेटा? वापस से देखो, दो फ्लैजला है बेटा, एक इस डायरेक्शन में, एक इस डायरेक्शन में। तो दो फ्लैजला तो क्या नाम देंगे बेटा? डाइनोफ्लैजलेट्स। अब देखो बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा इंटरेस्टिंग कहानी है, इंटरेस्टिंग कहानी है बेटा कि ये वाला, ध्यान से देखना, ये वाला फ्लैजला बेटा अगर मूव करेगा, ये फ्लैजला अगर बेटा मूव करेगा तो ये बेटा पीछे भागेगा, उल्टा भागता है बेटा। फ्लैजला जिधर तुम चलाओगे अगेंस्ट में वो ढकेलेगा, तो तुमने बेटा मारा इधर, पीछे भागा। और ये वाला फ्लैजला अगर तुम चलाओगे तो पीछे आएगा। आया कुछ समझ में? ये वाला फ्लैजला चलाया, बैक आया। ये फ्लैजला चलाया बेटा तो ये अगर तुमने राइट वाला चलाया तो लेफ्ट में आ जाएगा। तो बोलेंगे सर दोनों फ्लैजला एक साथ चलेगा तो क्या होगा? सोचो, पीछे इधर, पीछे इधर, तो ये बेटा बोला जाता है लट्टू के तरह नाचने लगेगा। इसलिए बेटा इसे कहते हैं इनके अंदर जो मूवमेंट होता है, इस मूवमेंट को कहते हैं बेटा लट्टू लाइक मूवमेंट, इसे कहते हैं वर्लिंग मूवमेंट। वर्लिंग मूवमेंट आया कुछ समझ में? एक मूवमेंट पे क्वेश्चन कर लेगा सभी कोई। फ्लैजला बेटा, जो फ्लैजला मूव करेगा बेटा, मूवमेंट उसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा। अपसाइड वाला हुआ बेटा, लॉन्गिट्यूडनल वाला हुआ पीछे जाएगा, ट्रांसवर्स हुआ बेटा बैक साइड जाएगा, दोनों एक साथ मूव करेंगे तो लट्टू की तरह बेटा नाचने लगेगा। इसी मूवमेंट को कहते हैं बेटा वर्लिंग मूवमेंट। तो बच्चा लोग यहाँ तक किस किस को याद हो गया? चलो बताओ, कितने फ्लैजला? दो, एक बेटा ट्रांसवर्स और एक बेटा लॉन्गिट्यूडनल। और सेल वॉल में बेटा क्या है? खांचे के तरह, सेल में बेटा खांचे के तरह सेलुलोज का प्लेट है, इसलिए इसे कहेंगे बेटा आर्मी लाइक एल्गी। ठीक है यहाँ तक? हाँ बेटा, डीनोफ्लैजलेट का मेंबर ही तो नॉक्टिलुका है। डीनोफ्लैजलेट तो ग्रुप्स है, उसके अंदर बहुत सारे मेंबर होंगे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? अब देखो ध्यान से, अब ध्यान से देखो बेटा, इसका एक मेंबर है बेटा, इसका दो मेंबर एनसीईआरटी में दे रखे हैं। एक मेंबर है बेटा, इसका नाम है उसका गोनियोलेक्स, गोनियोलेक्स। और एक का नाम मैंने तुम्हें पहले क्या बता रखा बेटा? नॉक्टिलुका, नॉक्टिलुका। एनसीईआरटी में बेटा गोनियोलेक्स मिलेगा केवल।
नॉक्टिलुका बेटा एनसीईआरटी में नहीं है। अब देखो ध्यान से, इनके अंदर ध्यान से देखो बेटा, जो डाई एटम्स है ना, ए डीनोफ्लैजिलेट्स है ना, इनके अंदर बेटा कलर कई तरह के मिलेंगे। इनमें पिगमेंट बेटा ऐसा है कि वो बेटा अलग अलग green colour, brown colour, red colour, yellow colour, जितना कलर याद होता है ना, they have the different colour, उनके अंदर बेटा डिफरेंट कलर पाए जाते हैं। तो जो गोनियोलैक्स के अंदर बेटा एक पिगमेंट होता है जिसके चलते ये बेटा हो जाते हैं रेड कलर। कौन सा कलर हो गया बेटा? रेड। तो ये बेटा जो डीनोफ्लैजिलेट्स के मेंबर होते हैं वो बहुत कलरफुल होते हैं, अलग अलग कलर का पाया जाता है। तो गोनियोलैक्स का कलर कैसा है बेटा? रेड। और बेटा जिस जगह पे ये रहेगा, जिस जगह पे बेटा रहेगा, तो लार्ज स्केल में बेटा डिवीजन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बहुत तेजी से डिवाइड करेगा। तो उस एरिया को अगर देखोगे बेटा अपर साइड से, ऊपर से देखेंगे तो इस पूरे एरिया का बेटा कलर जो होगा ना रेड कलर का मिलेगा। इसलिए इसे कहेंगे बेटा रेड टाइड्स। क्या कहेंगे बेटा? Red tides. NEET के क्वेश्चन में आएगा बेटा रेड टाइड्स कौन बनाता है, कौन सा ऑर्गेनिज्म? तो बोलेंगे देखो सर मैं क्लियर कर रहा हूं, ये जो डीनोफ्लैजिलेट्स होते हैं ना उसमें बहुत सारे ऑर्गेनिज्म है और इनके अंदर बेटा पिगमेंट अलग-अलग तरह के, तो कोई येलो कलर का दिखेगा, कोई ग्रीन दिखेगा, कोई ऑरेंज दिखेंगे, कोई रेड कलर का दिखेगा। तो एनसीईआरटी ने बेटा एक मेंबर यूज किया, इस मेंबर का नाम है बेटा गोनियोलैक्स। क्या नाम बेटा? गोनियोलैक्स। इसका कलर कैसा है बेटा? रेड कलर, पिगमेंट है ऐसा। अब इसके चलते बेटा रेड कलर है और बहुत तेजी से डिवाइड कर रहा है, बाइनरी फिजन करता है, बहुत तेजी से डिवाइड किया और बेटा उस पूरे एरिया में फैल जाएगा, रेड कलर से बेटा भर जाएगा, तो पूरा एरिया बेटा रेड कलर का दिखेगा, उसी को कहते हैं बेटा रेड टाइड्स। अब देखो दूसरा नुकसान, गोनियोलैक्स जो रेड टाइड्स बनाएगा बेटा वहां पर कुछ ये टॉक्सिक सब्सटेंस रिलीज करेगा, वो बेटा कुछ टॉक्सिन रिलीज करेगा, टॉक्सिक सब्सटेंस बहुत तेजी से डिवाइड करता है और they will release the toxic substance. इस टॉक्सिक सब्सटेंस को बेटा कोई कंज्यूम करेगा, स्मॉल फिश खाएगा बेटा, लार्ज फिश, जिससे बेटा वहां के एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म का डेथ होना स्टार्ट हो जाएगा। इस टॉक्सिन के चलते बेटा जो मरीन ऑर्गेनिज्म है, समुद्र के अंदर जो ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं बेटा, उनका लार्ज स्केल में डेथ होगा। क्लियर बेटा? और ऐसी मछली को, ऐसी मछली को बेटा अगर आप खाओगे, ह्यूमन बीइंग अगर कंज्यूम करेगा बेटा, तो उसके अंदर में टॉक्सिन आ चुके हैं उस मछली के अंदर, और वो तुम खाओगे बेटा तो तुम्हारे अंदर भी तो आ जाएगा। तो तुम्हारे अंदर बेटा पैरालिसिस, पैरालिसिस बेटा, बीमारी का नाम सुना है ना, तो उस तरह के अटैक आएँगे, उस तरह का बेटा डिजीज क्रिएट करेगा। तो हमारे अंदर में डेथ का तो नहीं देखा गया, लेकिन माना गया कि पैरालिसिस वाला जो बेटा कैरेक्टर होता है वो हमारे अंदर डेवलप करेगा। क्यों बेटा? क्योंकि आपने वो टॉक्सिक वाले प्रोडक्ट को कंज्यूम किया है। तो बच्चा लोग, मेरे में से सभी बच्चे को डीनोफ्लैजिलेट्स को याद हो गया होगा। मैं वापस से पाँच लाइन रिपीट कर रहा हूँ, मैं वापस से बेटा पाँच लाइन रिपीट कर रहा हूँ। पहला लाइन बेटा, first line, they mainly present in the marine condition. बताया था बेटा, बताया था कि ये जनरली मरीन कंडीशन में खारे पानी में पाए जाएँगे। बोले सर याद हो गया। They have the two flagella. बोले सर लिखा हुआ है डीनोफ्लैजिलेट दो फ्लैजिला, एक बेटा ट्रांसवर्स लॉन्गिट्यूडनल और दूसरा बेटा ट्रांसवर्स, एक साथ बेटा मूव करेगा तो बेटा लट्टू की तरह नाचने लगेगा, इसे कहेंगे वर्लिंग मूवमेंट, वर्लिंग मूवमेंट बेटा। बोले ठीक है सर। बोलेंगे सर इसके अंदर में ना जो बाहरी दीवार है सेलुलोज का तो बना है, लेकिन सेलुलोज के छोटे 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 ब्रिक लाइक स्ट्रक्चर बना दिया, खांचे की तरह बना दिया बेटा। तो ये लगेगा ना कि जैसे पुराने जमाने में सेनापति लोग पहनते थे लोहे का, उसी तरह बेटा ये भी पहने हुआ है कि बाहर से बचा सके अपने आप को। तो इसे कहेंगे बेटा army like algae, armoured algae, armoured algae, army like algae. बोले ठीक है। नेक्स्ट, इसके दो एग्जाम्पल आपको याद करके जाना है एग्जाम में, कितने? दो। एक एनसीईआरटी का गोनियोलैक्स, गोनियोलैक्स बेटा रेड कलर का पिगमेंट है बेटा, रेड कलर वाला, और ये लार्ज स्केल में डिवाइड करेगा बाइनरी फिजन से, तो कुछ ये बेटा लार्ज स्केल में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, समुद्र में बेटा डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और बेटा पूरी तरह से लाल रंग का दिखेगा, तो उसे कहेंगे बेटा, उस एरिया को कहेंगे रेड टाइड्स। बोले ठीक है, लेकिन बेटा रेड टाइड्स में और क्या होगा? They will release the toxic substance, toxin, जिसे एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म, वहाँ के एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म कंज्यूम करेंगे, उससे बेटा लार्ज स्केल में उनका डेथ होगा। अगर वैसी मछली को आप खाओगे आपको भी नुकसान पहुंचेगा। ठीक है, अब बताओ नॉक्टिलुका के बारे में क्या बताया बच्चा लोग? भूत है। बोले सर क्यों भूत है? क्योंकि बेटा रात में ये क्या इमिट करता है? लाइट इमिट करता है। तो पुराने जमाने में लोग बोट से बेटा नौ, नौ से क्रॉस करते थे, तो उन्हें लगता था रात में कि भूत दिख रहा है, वापस लौट जाओ। क्यों? बाद में पता चला अरे वो तो एक सेल का ऑर्गेनिज्म है, उसे तो मार के ही फेंक देंगे हम लोग। एक सेल का एल्गी वेल्गी तैर रहा है, उससे डरते हो तुम लोग। बाद में पता चला बेटा उनके अंदर कुछ केमिकल है जिससे वो रात में ग्लो करते हैं, इसलिए कहा गया बेटा नाइट लैंप, इसलिए उसे कहा गया बेटा नाइट लैंप कहा गया, या उसी को हम लोग कहते हैं सी घोस्ट। I think सभी बच्चे को याद हो गया होगा। कोई बच्चा, किसी को कोई कंफ्यूजन? चलो मुझे बताओ, चलो बेटा, जिसको भी डीनोफ्लैजिलेट में कोई भी प्रॉब्लम हो बेटा, बोलो फटाफट। नहीं बेटा, अगर कोई मछली उसे खाएगी तो मछली वो बेटा, वो चीज़ तो डिग्रेड, वो बेटा टॉक्सिन, वो टॉक्सिक सब्सटेंस डिग्रेड नहीं होगा। अगर इस पानी के अंदर बेटा, इस पानी के अंदर कोई टॉक्सिन है तो मेरा बॉडी ज़रूरी थोड़ी कि डाइजेस्ट कर ले, मुझे जाके वो नुकसान पहुँचा सकता है, ऐसे ही करता है वो। हाँ ट्राइकोडेस्मियम बेटा, महिमा, ट्राइकोडेस्मियम बेटा, मैंने बताया था ब्लू ग्रीन एल्गी है, मोनेरा किंगडम वाले, और वो बेटा लार्ज स्केल में ग्रो करेगा तो वो बनाएगा बेटा रेड सी। रेड सी बेटा टाइड्स नहीं बताया था, क्या बताया था बेटा? रेड सी। यहाँ क्या बताया बेटा आज? रेड टाइड्स। तो कंफ्यूज मत होना। चलो ठीक है, चलो ठीक है बेटा, यानी कि इतने से तुम्हारे सारे क्वेश्चन लगभग बन जाएँगे, कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और अभी टेस्ट भी तो लूँगा मैं, अभी टेस्ट भी आ रहा है तुम्हारा। चलो बेटा अब फटाफट हम लोग टाइम वेस्ट ना करें बेटा, आज जल्दी यूग्लिनोइड्स को कंप्लीट करें। क्या करना है बेटा? यूग्लिनोइड्स। और ये बेटा सभी बच्चे का कंप्लीट हो गया, यूग्लिनोइड्स बेटा सभी बच्चे का कंप्लीट हो गया। बोले सर कैसे? यूग्लिनोइड्स बेटा इसका स्ट्रक्चर देखो, स्ट्रक्चर देखो बेटा, यूग्लिनोइड्स के अंदर में, यूग्लिनोइड्स के अंदर में सेल वॉल नहीं पाया जाएगा। बोले हाँ सर आपने बताया था। इनके अंदर बेटा सेल वॉल के जगह कुछ प्रोटीन के बेटा, कुछ प्रोटीन के कवरिंग होंगे, सेल वॉल नहीं होगा बेटा, प्रोटीन के कवरिंग होंगे। फ्लेक्सिबल होगा बेटा, जिसका नाम होगा पेलिकल। क्या नाम है बेटा? पेलिकल। बेटा बोले हाँ याद हो गया sir. They have, they have two flagella, एक फ्लैजिला बेटा बड़ा, ये बेटा फंक्शनल होगा। दूसरा फ्लैजिला भी होगा बेटा, दो फ्लैजिला इसमें, लेकिन दूसरा बेटा छोटा है और नॉन फंक्शनल है। तो बेटा एक ही फ्लैजिला फंक्शनल है और दूसरा फ्लैजिला क्या है? छोटा है, नॉन फंक्शनल। बोले सर ये भी याद हो गया। तीसरा बेटा यूग्लिनोइड्स कहाँ रहेगा? आंसर बेटा फ्रेश वाटर। आपको बताया था ना बेटा, जो फ्रेश वाटर में रहता है उनके अंदर में प्रॉब्लम है बेटा, पानी इंटर कर गया तो क्या करेगा? बोले हाँ सर बताया तो था आपने। तो अपने आप को बचाने के लिए वो रखेंगे बेटा सीवी, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल। किस किस बच्चे को याद है? बोला था ना जो फ्रेश वाटर में रहते हैं उनको प्रॉब्लम क्या होता है, पानी इंटर करेगा, स्वेलिंग होगा, ब्लास्ट कर सकता है। तो उसे बचाने के लिए क्या है बेटा? कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल।
आ गया बच्चा लोग समझ में? बोले हाँ सर। फीचर बताइए सर, फीचर क्या होगा? फीचर बेटा, फीचर ध्यान से सुनो, they have chloroplast, they have chloroplast. Photosynthesis करता है बेटा, फोटोसिंथेसिस। बोले सर फोटोसिंथेसिस करता है, लेकिन आपने बोला था कि सर इसके पिगमेंट तो मैच करते हैं हायर प्लांट से। एकदम करेक्ट है बेटा। इसके पिगमेंट जानते हो क्या होता है? हायर प्लांट बेटा क्लोरोफिल ए हायर प्लांट में होता है, सभी प्लांट में होता है, लेकिन बेटा यहाँ क्लोरोफिल सी नहीं होगा बेटा, क्लोरोफिल बी होगा। और बेटा इनके अंदर होंगे कैरोटीन, और इनके अंदर होगा बेटा जेंथोफिल। इनके अंदर क्या होगा बेटा? जेंथोफिल। हो गया बेटा हायर प्लांट की तरह दिख गया। तो बोलेगा सर फिर डिफरेंस क्या था डायटम से कोई बच्चा? तो बोलेंगे बताया ना था, वहाँ पर बेटा बी नहीं होगा, क्या होगा बेटा? सी होगा। तो बेटा इनके पिगमेंट किसके तरह मैच करते हैं? तो बोलेंगे हायर प्लांट के तरह। कैसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन बेटा? अभी ऑटोट्रॉफिक है, अभी बेटा वो ऑटोट्रॉफिक है क्योंकि सफिशिएंट लाइट है। और ये बेटा बहते पानी में नहीं रहेंगे, स्टैग्नेंट वाटर, जो पानी बेटा जमा हुआ है स्टैग्नेंट वाटर में रहना पसंद करते हैं। और एक फीचर बेटा जो एनसीईआरटी में नहीं दिया है, मेरे तरफ से याद रखो, मेरे तरफ से याद रखना बेटा नीट के लिए। इनके बेटा अपर साइड में बेटा देखो ये व्हाइट कलर का कुछ स्ट्रक्चर है बेटा, इसे कहते हैं आई स्पॉट। क्या कहते हैं बेटा? आई स्पॉट। बोले सर किस लिए आई स्पॉट? रीजन सुनो बेटा, लाइट आएगा, इसके पास आँख थोड़ी है बेटा कि आ, दिखेगा कि किधर लाइट आया है किधर नहीं आया है, किधर डार्क है। तो लाइट को बेटा सेंस करना है, जिधर लाइट आएगा बेटा सेंस करके मूव करेगा। तो लाइट को सेंस करने के लिए एक रिसेप्टर है बेटा जो लाइट को सेंस करेगा। क्या नाम है बेटा? आई स्पॉट। क्या नाम है बेटा? आई स्पॉट। तो मेरे उम्मीद से सभी बच्चे लोग, सभी को यूग्लिनोइड्स का फीचर क्लियर। और बेटा जब लाइट नहीं रहेगा तो बोलेगा हम तो हेट्रोट्रॉफिक हो जाएँगे। हम कैसे हो जाएँगे बेटा? हेट्रोट्रॉफिक। बाहर से ऑर्गन्स को पकड़ के खा जाएँगे, अमीबा के भांति होलोजोइक हो जाएँगे हम लोग, पकड़ेंगे खा जाएँगे। तो कैसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन बेटा? मिक्सोट्रॉफिक। कैसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन? मिक्सो। चलो बेटा सभी बच्चा, सभी बच्चा इसके पाँच फीचर बताएगा। यूग्लिनोइड्स के बेटा फाइव फीचर बताना है हर बच्चे को, हर बच्चे को फाइव फीचर बताना है। ठीक है बेटा, मैं स्क्रीन को हटा रहा हूँ और सब बच्चा टाइप करेगा फटाफट, मैं सबका चेक करूँगा। चलो start, your times starts now.
ठीक है बेटा, एकदम करेक्ट, वैष्णवी करेक्ट है बेटा, लेकिन एक बार में पाँचों लिखने की कोशिश करो ना, तब तो मैं आसानी से सबको जज करूँगा। ठीक है, सुरभि का स्टैग्नेंट क्लोरोप्लास्ट ए बी, ठीक है। और थोड़ा बेटा सेल वॉल के बारे में तुमने नहीं लिखा सुरभि, सेल वॉल के बारे में बताना था, मोड ऑफ न्यूट्रिशन एग्जैक्ट क्या था ये भी बताना था, और फ्लैजिला कितना था वो भी बताना था। और बेटा वो चीज भूल गया सभी बच्चा लोग, फ्लेक्सिबल सब्सटेंस था उसके सेल वॉल, सेल वॉल तो थे नहीं उसके सेल मेम्ब्रेन के बाहर में बेटा कुछ फ्लेक्सिबल सब्सटेंस था। चलो बच्चा लोग फटाफट करो। हाँ बेटा मनीष क्लियर है बेटा, लेकिन और कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल का काम ठीक है बेटा, टू फ्लैजिला ठीक है बेटा, पेलिकल प्रोटीन बेटा, पेलिकल प्रोटीन उसके सेल वॉल में तो नहीं होगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर होगा for the flexibility. Light sensing part होगा बेटा, आई स्पॉट, आई स्पॉट ठीक है साक्षी, ठीक है बेटा, फ्रेश वाटर में रहेगा, स्टैग्नेंट वाटर रहेगा, दो फ्लैजिला, एक बड़ा एक छोटा, नो सेल वॉल बेटा, फ्लेक्सिबल होगा, ठीक है बेटा। बस तुम्हें केवल एक और लिख देना था मिक्सोट्रॉफिक, और बेटा पिगमेंट इतना नहीं लिखना था, बस हायर प्लांट लिखकर छोड़ देना था। बस बेटा हायर प्लांट के में जो पिगमेंट पाए जाते हैं वैसा ही पाया जाता है। हाँ बेटा करेक्ट है, करेक्ट है। चलो बेटा एक टेस्ट लेता हूँ मैं, टेस्ट लेता हूँ। पाँच फीचर, फाइव फीचर बेटा। अरे आस्था ने बहुत सही से लिखा है, आई स्पॉट, मिक्सोट्रॉफिक बेटा सभी ने। चलो बेटा मैं सबसे बेटा तैयार हो जाओ। पाँच फीचर बेटा डीनोफ्लैजिलेट्स के, पाँच फीचर बेटा डीनोफ्लैजिलेट्स के, फटाफट बेटा, कोई नहीं, फटाफट। पाँच फीचर डीनोफ्लैजिलेट्स के, write the five feature of dinoflagellates. याद करो, एक एक चीज बताया आपको, लाइट इमिटिंग बताया था, वर्लिंग मूवमेंट बताया था बेटा, मरीन कंडीशन बताया था, लाइट इमिटिंग बताया था बेटा, रेड टाइड्स बताया था, आर्मी लाइक एल्गी बताया था, आर्मोड एल्गी। तो बच्चा लोग देखा कैसे सब कुछ याद हो गया।
और बेटा इसका पिगमेंट पूछे ना तो ए एंड सी कर देना। जस्ट लाइक किसके तरह? डाई एटम्स वाले के तरह। हाँ उद्यान उन्हीं यूनिसेलुलर बेटा यूनिसेलुलर तो सबको ये। क्लोरोफिल बेटा ए एंड सी वाले। सी घोस्ट करेक्ट बेटा। Night lamp army like algae और बेटा रेड टाइट्स कौन बनाता है? कौन सा ऑर्गेनिज्म बनाता है बेटा? फटाफट बताएगा कोई बच्चा? रेड टाइट्स डिनोफ्लैजिलेट्स का कौन सा मेंबर बनाता है? गोनी ओलेक्स गोनी ओलेक्स और बेटा लैंप कौन था? भूत कौन था? बायोलुमिनेसेंट कौन था बेटा? वो is the bioluminescent वो था बेटा नॉक्टिलुका नॉक्टिलुका चलो ठीक है ठीक है ठीक है करेक्ट है करेक्ट है। चलो बेटा, अब फटाफट हम लोग स्लाइम मोल्ड्स में आ जाए बेटा। अब हम लोग फटाफट आ जाए बेटा स्लाइम मोल्ड्स स्लाइम मोल्ड्स फटाफट सभी बच्चा लोग तैयार हो जाओ। आसान है। फंगस लाइक कैसा होगा बेटा? फंजाई लाइक होगा। लेकिन इसे बेटा फॉल्स फंजाई कहेंगे। चलो यहाँ देखो ध्यान से, सभी बच्चा लोग रेडी आसान है बेटा। स्लाइम मोल्ड से एक बार में क्लियर हो गया सभी बच्चे को। देखो बेटा ध्यान से ध्यान से देखो बेटा, ये अमीबा के भांति बेटा ऐसा होगा। एनसीईआरटी में फिगर देखना, अमीबा के भांति बनाया बेटा, और इसके अंदर कोई सेल वॉल नहीं, कोई सेल वॉल नहीं है बेटा। और इनके अंदर बेटा पाए जाएँगे ढेर सारे न्यूक्लियस, ढेर सारे बेटा न्यूक्लियस, मल्टी न्यूक्लिएट बेटा। तो ये फंगस का कैरेक्टर हो गया, मल्टी न्यूक्लिएट है, ठीक है। लेकिन बेटा सेल वॉल नहीं है, सेल वॉल नहीं है बेटा, इसलिए इसे कहा फॉल्स है, झूठा है। तो एनिमल का कैरेक्टर हो गया। तो बोलता है एनसीईआरटी बेटा जब फेवरेबल कंडीशन रहेगा ना, जब फेवरेबल कंडीशन रहेगा ना, तो ये बेटा कॉलोनी के फॉर्म में इस तरह के एग्रीगेट होने लगेंगे। स्लाइम मोल्ड्स अकेला था, लेकिन बेटा जब फेवरेबल कंडीशन है और बेटा खाने पीने की चीज है, लीफ वीफ का पार्ट टूट करके नीचे गिर गया या कुछ पार्ट बेटा डिग्रेडेड पार्ट नीचे आ गए, तो ये क्या करेगा बेटा, उसके ऊपर ग्रो करने लगेगा। और एनसीईआरटी बोलता है बेटा they will grow to the several feet, they will grow to the several feet. This association बेटा, इस एग्रीगेशन को हम लोग कहते हैं प्लाज्मोडियम। क्या कहेंगे बेटा? प्लाज्मोडियम। याद हुआ बच्चा लोग? इस एग्रीगेशन को क्या कहा हमने? प्लाज्मोडियम। बोले सर प्लाज्मोडियम तो मलेरिया कॉज करता है, ये आपने क्या बता रहे? तो बेटा यही कंफ्यूजन है। प्लाज्मोडियम मलेरिया कॉज करता है बेटा, उसका मैं लिखने का तरीका अलग होगा।
स्पेलिंग सेम होगा, स्पेलिंग बेटा सेम होगा, लेकिन बेटा मैं लिखने का टेक्निक अलग बताऊँगा। यहाँ पर बेटा सिंपल है, अब पूरा का पूरा बेटा पी कैपिटल लिखो, सब कुछ जैसे लिखना है लिख दो। वहाँ बेटा मलेरिया वाला प्लाज्मोडियम आएगा ना, तो हम लोग बेटा जब प्लाज्मोडियम लिखेंगे तो वहाँ पर प्लाज्मोडियम में पहला जो लेटर होगा पी बेटा वो कैपिटल होना चाहिए, और बेटा सारे P L A S M O D I U M ये सारे बेटा स्मॉल होने चाहिए। पहला लेटर बेटा कैपिटल, बाकी लेटर बेटा स्मॉल। और साथ साथ बेटा ये तो जीनस है, अब बाइनोमियल नोमेनक्लेचर पढ़ के आए हो तो साथ साथ बेटा आपको यहाँ पास उसके स्पीसीज भी लिखना पड़ेगा, जैसे प्लाज्मोडियम वाइवेक्स लिखते हैं हम लोग, जो बेटा मलेरिया कॉज करता है, तो दोनों लिखना पड़ेगा प्लाज्मोडियम वाइवेक्स। और बेटा आपको सेपरेटली अंडरलाइन भी करना पड़ेगा, जो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर का रूल है। तो अगर बेटा तो बोलेगा सर एग्जाम में थोड़ी ना लिखा रहता है सेपरेटली अंडरलाइन, अगर नहीं है एग्जामिनेशन का पेपर में आएगा बेटा, तो प्लाज्मोडियम में जो लिखा होगा प्लाज्मोडियम और वाइवेक्स वो इटैलिक्स वर्जन में होगा। कैसा होगा बेटा? इटैलिक्स वर्जन में। मुझे तो नहीं आता, मैं कंप्यूटर थोड़ी ना, कंप्यूटर में टाइप किया हूँ क्या, मैं तो खुद से कर रहा हूँ बेटा। तो हम लोग जब लिखेंगे तो हम लोग बेटा इटैलिक्स वर्जन तो नहीं लिख सकते, तो उसे सेपरेटली बेटा अंडरलाइन करते हैं। याद करो बेटा, आपने नहीं पढ़ता होमो सैपियंस लिखना है, पहला लेटर एच कैपिटल, फिर एच ओ एम ओ, पूरा का पूरा क्या हो गया बेटा वो स्मॉल, सैपियंस सारा लेटर बेटा स्मॉल। और बेटा अगर तुम कंप्यूटर में लिख रहे हो इटैलिक्स वर्जन में लिखना, नहीं है बेटा तुम्हारे पास कंप्यूटर, तुम तो अपने कॉपी पे लिख रहे हो, तो सेपरेटली अंडरलाइन करो। सेपरेटली एक में करोगे गलत हो जाएगा, अंडरलाइन नहीं करोगे बेटा जीरो मार्क्स आएगा। तो अगर तुम्हें एग्जाम में मलेरिया वाला प्लाज्मोडियम पूछा जाए तो बेटा याद रखना उसका पूरा नाम लिखा रहेगा, इटैलिक्स वर्जन में लिखा रहेगा या सेपरेटली अंडरलाइन होगा, तब समझना ओ ये प्लाज्मोडियम बात कर रहा है किसका, मलेरिया वाला का। और ऐसे ही प्लाज्मोडियम लिखा बेटा, ऐसे ही प्लाज्मोडियम लिख दिया तो बोले ओ ये लगता है कि स्लाइम मोल्ड्स है ना, जब फेवरेबल कंडीशन आता है तो अपना लार्ज एग्रीगेशन बना देगा, गुच्छा बना लेगा और सेवरल फीट तक ग्रो कर जाएगा। इसी को क्या कहेंगे बेटा, प्लाज्मोडियम। तो कोई बच्चा कंफ्यूज नहीं होगा कभी भी लाइफ में। प्लाज्मोडियम अगर एग्जाम में आया तो बेटा कंफ्यूज मत होना, ये प्लाज्मोडियम मलेरिया कॉज करता है, थोड़ी देर बाद बताऊँगा। और ये प्लाज्मोडियम तो बेटा स्लाइम मोल्ड्स वाला कंडीशन है। ठीक है मेरे से बच्चे लोग, कुछ समझ में आया? तो देखो मैंने क्या बोला बेटा, कंप्लीट हो गया स्लाइम मोल्ड्स। स्लाइम मोल्ड्स में बेटा फेवरेबल कंडीशन में, फेवरेबल कंडीशन में वो बेटा एग्रीगेशन बनाएगा। This aggregation is known as, this aggregation is known as plasmodium. लेकिन कंडीशन कब है बेटा, कंडीशन है फेवरेबल।
ठीक है बेटा? इनमें cell wall absent, cell wall क्या है बेटा यहाँ? एब्सेंट। लेकिन जैसे ही बेटा, जैसे ही वो जाएगा अनफेवरेबल कंडीशन में, कहां जाएगा बेटा? अनफेवरेबल कंडीशन में, तो वो बेटा फंजाई के भांति, फंजाई के भांति बेटा इस तरह का स्ट्रक्चर बनाएगा, जिस स्ट्रक्चर को कहेंगे बेटा फ्रूटिंग बॉडीज। क्या बनाते हैं बेटा? फ्रूटिंग बॉडीज, फंजाई के भांति। ये कब की स्ट्रक्चर बेटा? अनफेवरेबल, अन लिख देता हूं, यू एन, अनफेवरेबल। क्या बनेगा बेटा? फ्रूटिंग बॉडीज। बहुत डिटेल्स में बताऊंगा फंगस में। अब बेटा इस अन फ्रूटिंग बॉडीज में जो अपर स्ट्रक्चर है बेटा, ये अपर स्ट्रक्चर, इस अपर स्ट्रक्चर में बनेंगे बेटा ढेर सारे स्पोर्स। क्या बनेंगे बेटा? ढेर सारे स्पोर्स। क्या बनेगा बेटा? स्पोर्स। और अनफेवरेबल कंडीशन है ना, अनफेवरेबल कंडीशन है तो बेटा अगर ये ब्रेक होकर के स्पोर बाहर निकल गया, बाहर निकल गया बेटा, बाहर में पानी नहीं है, कंडीशन बेटा खराब है, तो अपने आप को बचाएगा कैसे स्पोर? इसीलिए इस स्पोर के ऊपर में they have the thick cell wall, they have the thick cell wall, क्योंकि बेटा बाहर में हार्श कंडीशन है और स्पोर जब बाहर निकलेगा तो अपने आप को हार्श कंडीशन में बचाना है। थिक सेल वॉल बेटा सेलुलोज का बना हुआ। जब स्पोर बेटा जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आएगा तो वापस से वो बेटा इस स्ट्रक्चर में, इस स्टेज में लौट जाएगा। तो यही कहानी है बेटा, वो अपने आप को स्विच करते रहते। जब फेवरेबल कंडीशन है तो वो बेटा अमीबा के भांति स्ट्रक्चर बनाएगा, सेल वॉल बेटा नहीं होगा और अंदर में ढेर सारे न्यूक्लियस होंगे। लेकिन जैसे ही अनफेवरेबल कंडीशन आएगा तो वो बेटा क्या बनाने वाला है, तो मैं वापस से बता दूं, ये बनाया बेटा फ्रूटिंग बॉडीज, फ्रूटिंग बॉडीज। तो बच्चा लोग किसे किसे समझ में आया और किसे किसे डाउट है, फटाफट करें हम लोग।